आपका शरीर हमिशा ही बैक्टेरिय और वाइरस से घिरा रहता है और आज पूरी दुनिया कोरोना वाइरस से जूज रही है चाइना के होँच शहर से फेला हुआ ये वाइरस आज पूरी दुनिया में फेल गया है आज हम बताएंगे आखिर कैसे कोरोना वाइरस आपके शरील में फेलता है और कैसे इससे बचा जा सकता है तो वीडियो को लास्ट पूरा देखे आप सबको बता ही होगा कोरोना वाइरस एक दुसरे के संपर्क में आने से फेलता है अगर कोई कोरोना ग्रस्ट एक जगह को छूले और उसी जगह को आप भी छूलेंगे तो कोरोना वाइरस का संक्रमन आपको भी हो जाएगा इसलिए कोरोना वाइरस आज दुनिया के 170 देशों में फेल गया है आखिर कोरोना वाइरस अमारे शरील में कैसे भिलता है आईए चलिए दिखते है कोरोना वाइरस आपके नाक और मुग के रास्ते से आपके शरीर के अंदर प्रोविश करता है अगर आप कोरोना वाइरस का स्ट्रक्चर देखोगे तो उस पर काटेदार ग्लाइको प्रोटिन्स होते है जो कि एक की की तरह काम करते है यानि चाबी के तरह काम करते है और आपके शरीर के जो सेल्स होती है वो लॉक की तरह काम करती है जब वाइरस आपके शरीर के अंदर गुसता है तो वाइरस आपके सेल्स को अटेज हो जाता है कोरोना वाइरस सबसे पहले आपके गले और फेबड़े पर अर्सर करता है और उदर के cells डैमेज करता है जब कोरोना आपके cells में जाता है तो वाइरस के अंदर का material खुत को फिर्ट से नया बनाने लगता है और एक कोरोना वाइरस से 2 और 2-4 ऐसे लाखों और कोरोड़ो वाइरस molecules शरीर में तयार हो जाते हैं और यह इतनी तादाद में बढ़ते हैं जो आप सोच भी नहीं सकते हैं वाइरस पूरी तरह से आपके शरीर में फेल जाता है सबसे फेले वाइरस आपके फिपड़ों में जाता है जहांसे आपका शरीर ओक्सिजन लेके कार्बन डियक्सड बाहर डालता है मगर जब कोरोना वाइरस आपके फिपड़ों में पोचता है तब शरीर म्यूकस लिक्विड को बहुत तादद में सिक्रेट करता है और इस म्यूकस की तादद इतनी जादा होती है कि आदमी को नियूमोनिया हो जाता है क्योंकि ये लिक्विड आपके फिपड़ों के अलोली तक पोच जाता है जहांसे आप ऑक्सिजन लेते हो और क्यारवन डियक्सड बाहर डालते हो इसकी वज़े से आदमी को सास लेने में बहुत ज़्यादा तकलिव होती है और इस कंडिशन में आदमी को वेंटी लेटर पर रखना पड़ता है मतलब उसकी बचने की पॉसिबिलिटी बहुत कम हो जाती है और इस कंडिशन में ज्यादा तर लोगों की मौत हो जाती है पर डरने की बात नहीं अगर आप स्वस्त और तंद्रुस्त होंगे तो कोरोना वाइरस आपका कुछ ने बिगाड़ भाएगा वर्ल्ल डेल तो और्गनाजेशन के स्टडी के चलते ये बता चलाएगी दस में से आठ लोग पूरी तरह से ठीक हो जाते अगर आप हेल्दी खाना खाएंगे और आपकी डायट मेंटेन रखेंगे तो आपका शेरिल कोरोना वाइरस को खतम कर देगा आपकी इमिन सिस्टिम कोरोना वाइरस को पूरी तरह से खतम कर देगी अगर आपकी इमिन सिस्टिम उतनी स्ट्रॉंग होगी तो तो उसे बढ़ाने के लिए हर रोज एक्सेसाइज करिए खोलो का सेवन करें, संतुली ताहर लीजे इससे आपके इमिन सिस्टिम स्टॉंग रहेगी और कौन से भी वाइरस से आपको बचा के रखेगी कोरना वाइरस से COVID-19 ये डिसीज होता है जिसके लक्षन कुछ लोगों में जल्दी दिखते और कुछ लोगों में बहुत दिनों के बाद इसलिए इसे पेचान पाना बहुत मुश्किल हो जाता है शुरूत में जरा सब उकाब और खासी आती है उसके बाद सरदुखना, कन्प्यूजन होना सास लेने में तकलिव होना इसलिए अगर आप में कुछ लक्षन दिखे तो जल्द से जल्द आपके नजदी के अस्पताल में दाकिल हो जाएए अगर आप जल्दी अस्पताल में दाकिल हो जाएंगे तो आप जल से जल ठीक हो जाएंगे तो खुद का ख्याल रखें अपने परिवार का ख्याल रखें गर के बाद जाने से बज़े सैनिटाइजर का यूज़ करें मास्क का यूज़ करें और खुद का ख्याल रखें एसे वीडियोज के लिए मिस्टरेस वर्ड चैनल को सब्सक्राइब कर लेजे बेल आइकोन को आउन कीजे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए कुछ सुजा होंगे तो कमेंट बॉक्स में बताए मैं मिलता हूँ आपको आगले वीडियो में तब तब के लिए भाई भाई